गुरगपुर जिले में सोमवार को 19 नय कुरोना संक्रमित मरीज मिले हैं जिसमें शहरी चेतर में 5 कुरोना संक्रमित मरीज मिले हैं जबकि ग्रामिल चेतर में 13 कुरोना संक्रमित मरीज मिले हैं अन्थाना चेतर में एक कुरोना संक्रमित मरीज मिले हैं वहीं बेर्डी मेटक कॉलेज गुरगपुर में 75 वर्षिया पुरुष तथा 65 एवं 95 वर्षिया दो महिराओं की मौत हुई है इसके बाद से जिले में संक्रमितों की संख्या 69,020 हो गई है इनमें 780 की मौत हो चुकी है 57,620 लोग स्वस्थ हो चुके हैं जबकि active case 620 हो गए है इस संबंद में सिय सावधानियों को बरतने की अपील भी की है दोगच की दूरी मास्क है जरूरी समाजिक दूरी का करेपालन अपनी और अपने परिवार को बनाया स्वस्त और सुरक्षित स्यमों डॉक्टर सुधाकर प्रसाद पांडे ने बताया कि इस बिमारी से बचने के लिए विशे सतर बरतनी होगी और लोगों को भीड़ भार से बचते हुए मास्क का इस्तमाल करना होगा जब तक कुरोना की वैक्सीन सभी को नहीं लग जाती तब तक मास्क ही सबसे बड़ा हत्यार है